इस वीडियो तक पहुंच गए हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आप भी उत्तर प्रदेश में सहायक अध्यापक बनना चाहते हैं और तैयारी नहीं कर रहे हैं। कड़वा सच यही है कि आप सीरियसली तैयारी नहीं कर रहे हैं, बस ये जानना चाहते हैं कि आखिर वैकेंसी कब आएगी, क्योंकि आपको तो लगता है बस वैकेंसी आएगी, हम फॉर्म भरेंगे और तैयारी कर लेंगे। तो इस अंधेरे में आप हैं। खैर, इस वीडियो तक पहुंच गए हैं तो हमारा काम है थोड़ा सा आपको मोटिवेट करना, पढ़ाई के लिए आपको प्रेरित करना, ताकि आपका चयन पहली ही बार में हो जाए अच्छे नंबर ला करके। कॉपी पेन उठा लीजिए और हम आपको पूरा प्रोसेस बताएंगे कि चयन की प्रक्रिया क्या होती है, एकेडमिक मेरिट क्या है, कितने नंबर पर आपका चयन हो सकता है, पिछली जो भर्तियां हुई उनका cutt off क्या गया है और इस बार क्या क्या बदलाव देखने को मिल सकते हैं, क्या टेट का एक बटे चार जुड़ेगा या नहीं जुड़ेगा। आइए बात करते हैं चयन आपका होना कैसे है। तो एकेडमिक में आपका जो गुणांक बनेगा और super tet का 60% अंक जुड़ेगा। कैसे जुड़ेगा? तो आप कॉपी पेन उठाइए, छोटा सा पेपर उठा लीजिए और इसमें हाई स्कूल में अगर आपके 60% से या 70% थे या फिर 65% थे, जितने भी नंबर थे, जैसे हम यहां पर एग्जाम्पल मान लें कि आपके नंबर थे तिरपन परसेंट, तो आपका गुणांक यहां पर हाई स्कूल का यानी वो कितना होगा 5.3, ऐसे आप लिखिए। इंटरमीडिएट में आपका मान लिया 60% था तो 6.0 लिखिए। ग्रेजुएशन में आपने अगर 55% नंबर हासिल किए हैं तो 5.5 लिखिए, ठीक है। बीटीसी बीएड में जितना भी आपका था उसका 10%, हम मान लेते हैं आपने 70% अंक अर्जित किए तो यहां पर आपको 7 लिखना है, इनको जोड़ लेना है। जोड़िए 5 और 3 8, इधर हम लिख रहे हैं और ये दशमलव लगा दिया, 6 5 11 5 16 4 20 3 23, तो यहां पर 23 के आसपास आपका एकेडमिक बन रहा है। अब आपके अंदर ये जानने की इच्छा होगी क्या 23 एकेडमिक बनने के बाद super tet में हमारे कितने नंबर आ जाएं जो हम खुद को सेफ समझें कि हमारी एक सीट पक्की हो जाएगी, उतना लक्ष्य बना करके हम अपनी तैयारी करें। तो पिछली बार की अगर हम बात करें तो जनरल की जो cut off, final cut off गई थी 60-65, सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स था वो, ठीक है, वो super tet के लिए था कि अगर आप सामान्य में सत्तानबे अंक ला रहे हैं 150 में से तो आप पास हैं, और अदर में है तो 90 ला रहे हैं, पास हैं। फाइनल जो cutt off गई थी जिस पे सिलेक्शन हुआ था, जो लिस्ट जारी हुई थी, उसमें सड़सठ दशमलव एक cutt off गई थी। इससे ऊपर जितने भी इसके गुणांक था उन सभी का सिलेक्शन हो गया, कम वालों का नहीं हो पाया। ये ओबीसी की है, ये एससी एसटी की है। अब आपको इससे बढ़ा करके लाना है, यानी हम ये ओवरऑल अगर मान लें जनरल कैंडिडेट के लिए इस बार जो cutt off संभवतः होगी लगभग वो 70 के आसपास रहेगी। ये टारगेट आप लेकर के चलिएगा, यानी अगर आपका ओवरऑल गुणांक 70 बन रहा है तो आप सेफ अपने आप को मानिएगा, इससे कम बन रहा है तो फिर आपके साथ दिक्कत है, ठीक है।
और ध्यान रखिएगा, बाद में रोने से अच्छा है एक नंबर से रुक जाए, आप अभी रो लीजिए, मतलब अभी पढ़ लीजिए, रोइए मत, अभी पढ़ लीजिए, ज़्यादा बेहतर। आपके पास अभी सुनहरा अवसर है, ऑनलाइन क्लासेस हैं, 200-300 रुपये का आप रिचार्ज कराते हैं, दिन भर क्लासेस देख सकते हैं, 2-3 जीबी डेटा इतना मिलता है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप घर बैठे कर सकते हैं। इस बार कितना गुणांक बन जाए उसकी हम बात करेंगे। तो आपने अपना यहाँ से टोटल निकाल लिया, हाई स्कूल इंटर का कितना है। चलिए हम आपको दो कैंडिडेट लेकर के समझाते हैं। यहाँ पर हमारे पास दो लोग हैं, गोलू हैं, एक मोलू हैं, ठीक है। यहाँ बढ़िया कोट पैंट पहने और ये नॉर्मल क्या है, सिंपल आदमी है। तो आइए हम गोलू को लेकर के चलते हैं, यानी गोलू के नंबर देखते हैं कितने बन रहे हैं। तो गोलू ने हाई स्कूल में प्राप्त किए थे 50% अंक, हमने इनका गुणांक निकाल लिया 5। इन्होंने इंटर का एग्ज़ाम दिया और ये थोड़ा सा पुराने ज़माने के हैं, लगभग इनका जो हाई स्कूल है वो 2009 या 8 में हुआ था या 2007 में हुआ था, तब से वैकेंसी का अवसर इन्हें मिला, लेकिन तब बीएड शामिल नहीं था और इसके बाद या कुछ भी रीज़न हो इनका टेट क्वालिफाई नहीं था। तो इनके क्या है, हाई स्कूल में 85% नंबर बन पाए, 50% इंटर में भी। तो इनका गुणांक यहाँ पे कितना है, 5 और 5। ग्रेजुएशन की बात करें तो थोड़ा सा इन्होंने ज़्यादा मेहनत कर ली यहाँ पर, और यहाँ पर इनके 6 नंबर, मतलब 60% जैसे तैसे बन गया, तो 6 नंबर यहाँ पे आप इनको दीजिए, जोड़िएगा। इसी तरीके से बी एड बी टी सी का इनका 70% के आसपास रहा तो इन्होंने 7 जोड़ा। अब अगर आपका 55% होगा, किसी का 53 होगा, किसी का 57 होगा, किसी का 62 होगा, किसी का 72 होगा, तो उसी हिसाब से आप जोड़ लीजिएगा। जैसे किसी का 56 है तो 5.6 हो जाएगा, 77 है तो 7.7 हो जाएगा, 86 है तो 8.6। समझ गए? ठीक है। तो हमने गोलू का यहाँ पे निकाल लिया कि गुणांक कितना बन रहा है, 5 5 10 6 16 और 7 23 इनका बन रहा है। इनके गुणांक बन रहे हैं high school, inter, graduation, BEd, DElEd जोड़ करके 23 इनका गुणांक बन रहा है। अगर आप में से भी कोई ऐसा है जिसका गुणांक 23 या 24 बन रहा है तो आप इसी आधार पर सोचिए कि आपको super tet कितने लाने हैं। super tet के कुल प्राप्त अंकों का 60% जुड़ेगा, यानी अगर आप 95 अंक लाते हैं तो आपका 38 गुणांक जुड़ेगा। 100, ये हमने कैलकुलेशन डायरेक्ट करके आपको एक लिस्ट बना दी है ताकि आपको जोड़ने में आसानी रहे कि कम से कम आपको कितना नंबर लाना है, ज़्यादा से ज़्यादा कितना नंबर लाना है। तो जो पंचानवे नंबर लाएगा बच्चा उसको यहाँ पे 38 नंबर मिलेगा, 100 जो लाएगा उसका 40 नंबर मिलेगा, 105 ये परसेंटेज निकाला गया, 60% आप निकाल करके देख लीजिएगा। ये डायरेक्ट हमने एक लिस्ट बना दी है ताकि आपको समय आपका बच जाए, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम मान लेते हैं कि ये जो भाई साहब थे इनके 23 गुणांक थे और super tet में इनके नंबर आए 100, तो यहाँ पर हम कितना जोड़ेंगे 40, यानी 23 उधर हाई स्कूल इंटर वाला एकेडमिक और 40, इनका गुणांक कितना बन गया 23। ये बेचारे क्या है, ये बहुत पहले इन्होंने हाई स्कूल किया था, तब क्या था 30 नंबर वाला सिस्टम नहीं था, ठीक है, दो पेपर होते थे, जैसे हिंदी का एग्जाम हुआ तो हिंदी प्रथम, हिंदी द्वितीय, कोई तीस नंबर जो स्कूल से मिलते हैं प्रैक्टिकल के, ऐसा कुछ नहीं था, इसलिए इनका ये तेईस ही रहा। हाई स्कूल इंटर में इनको प्रैक्टिकल वाले नंबर का अधिक लाभ नहीं मिला, तो इनका कितना बन रहा है, तिरसठ बन रहा है। अब क्या हुआ भैया, मेरिट जो गई, फाइनल कट ऑफ जो गई वो कितनी गई, इनका तिरसठ बन रहा है, ये सामान्य कैटेगरी में है, ये तो सड़सठ गई, इनका सिलेक्शन नहीं हो पाया। ठीक है, इनका सिलेक्शन नहीं हो पाया भाई। अब देख लेते हैं यहाँ पर एक दूसरे भैया थे, हमने आपको दो दिखाया था ना, गोलू मोलू, बढ़िया सूट पूट पहने हुए, बढ़िया पैसे यहाँ से गिर रहे हैं। तो मोलू की हम बात कर लेते हैं। ठीक है, इनका क्या था, इन्होंने हाई स्कूल किया कब, 2012 में, 2012 में इन्होंने हाई स्कूल किया। अब इनके नंबर तो भाई ग्रेडिंग सिस्टम था उस समय, तो सात मिल गए यहाँ पर, किसी के आठ भी होंगे, किसी के हो सकता है पैंसठ प्रतिशत हो। तो फिलहाल हम यहाँ पर एक एवरेज लेकर के चल रहे हैं कि इनके सात नंबर हैं। इसी तरीके से इंटर में भी इनके सात नंबर हैं। ग्रेजुएशन थोड़ा सा डाउन हो गया, लेकिन इन्होंने क्या किया, बीटीसी किया या बीएड किया, वहां पर इन्होंने कवर कर लिए आठ। इनका गुणांक कितना बन रहा है, अट्ठाईस बन रहा है, इनका गुणांक अट्ठाईस बन रहा है। अब हम मान लेते हैं कि ये भी सौ अंक ला रहे हैं। ठीक है, अगर ये भी सौ अंक ला रहे हैं तो इनको हम कितना नंबर यहां से उठा करके दे देंगे, चालीस। ठीक है, चालीस नंबर हमने दे दिया, तो अट्ठाईस और चालीस कितना हुआ, अड़सठ हो गया। अड़सठ इनका गुणांक ओवरऑल बना। अड़सठ बनने पे क्या हुआ, इनका तो चयन हो गया। super tet में दोनों लोगों के नंबर सेम थे, लेकिन एक गोलू भैया जो हैं इनका सिलेक्शन नहीं हुआ और इनका सिलेक्शन हो गया। ये हम इसलिए नहीं कर रहे हैं, ये हम आपको मोटिवेट करने के लिए कह रहे हैं कि अगर आपका एकेडमिक कम है, ठीक है, फिलहाल अभी तक तो एकेडमिक जुड़ेगा नंबर ऐसा कहा जा रहा है, हटेगा या नहीं हटेगा इस बारे में हम कुछ नहीं कहेंगे, क्योंकि हमारे पास, हमारे लिए सभी बच्चे बराबर हैं। ठीक है, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनका अभी हाल ही में कंप्लीट हुआ होगा, वो तो यही कहेंगे कि एकेडमिक जुड़ना चाहिए, और जिनका बेचारे पिछले दस साल से लगे हुए हैं वो कहेंगे कि नहीं जुड़ना चाहिए। तो ये अपना अपना विचार है, जिसमें जिसको फ़ायदा दिखेगा वो वही बात कहेगा, सिंपल सी बात है। यहाँ पे हमने आपको दोनों के बारे में बताया कि एक का चयन हो गया, एक का नहीं हुआ। अर्थात एक और यहाँ पे हम पैरामीटर लेकर के चल रहे हैं, एक गोलू नाम का बच्चा जो आपने सुना, उसका एकेडमिक हमने आपको जोड़ करके दिखाया तेईस था और super tet में वो नंबर ले आया एक सौ बीस। ठीक है, तब उसका चयन हो रहा है तेईस ये वाले, और एक सौ बीस पे हम कितने दे रहे हैं, ये वाले एक सौ बीस पे हम दे रहे हैं यहाँ पे 48 हो जाएगा भाई, 115 पे 46 है तो 120 पे 48। यहाँ पर ये बच्चा 120 नंबर लाने पर इसका फाइनल कट ऑफ बन रहा है 71। और यहाँ पे एक बच्चा है जिसका मोलू जिसका नाम है, ये 28 इसका गुणांक था हाई स्कूल इंटर मिला करके, ये सिर्फ 105 ला रहा है, तब भी ये सिलेक्शन के करीब है, 70 नंबर ला रहा है। मतलब अगर ये 108 या 110 तक ले आएगा तो ये भी इनके बराबर हो जाएगा। कहने का मतलब ये है, अगर आप इस कैटेगरी में हैं, 25 के आसपास हैं, आपकी एकेडमिक 23, 24, 25, 26 तक है, तो आपको 120 लक्ष्य रखना है, इसीलिए ग्रीन कलर से इसको हाईलाइट किया गया। और अगर आपकी एकेडमिक 28-30 तक है, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे, ठीक है, कहीं ना कहीं तो होंगे ना, अलग से थोड़ी आएंगे, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनके नंबर क्या होंगे, यहाँ पर किसी का 80% होगा तो 8 उसको मिल जाएगा, यहाँ पर 80% होगा तो 8 मिल जाएगा, यहाँ पर 7 मिल जाएगा, यहाँ पर अगर हम 7 ही मान लें तो कितना हो गया, 8 8 16 और 14, तो कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। अब जिसका यहाँ पर 30 है, ठीक है, उसको तो 100 नंबर भी वो ले आएगा, उसका हो जाएगा सिलेक्शन। तो जो लोग इस वाली कैटेगरी में आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, हल्के में मत लीजिएगा, ऐसा ना हो बाद में एक नंबर से रुक जाए, बहुत दुख होता है। कंपटीशन इस बार बढ़ेगा क्यों, ज़्यादा क्यों होगा? क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो 69,000 में एक दो नंबर से रह गए थे, उनकी तैयारी तो आपसे तो बेहतर है, वो एक बार एग्ज़ाम दे चुके हैं, धोखा खाए बैठे हैं, ठीक है, कोर्ट कचहरी केस नहीं जॉब लगी, वो भी फॉर्म भरेंगे। आपसे तो बेहतर तैयारी है, उनको एक्सपीरियंस भी है, पेपर कैसे करना है, वीक सब्जेक्ट भी उनको पता चल गया कि कहाँ हमने गलती की है। इसके अलावा वो वैकेंसी हुई थी 2019 में पेपर हुआ था और उसके बाद 2 साल गैप रहा। अब वैकेंसी कब आएगी, कब होगी, तो फॉर्म ज़्यादा पड़ेंगे। कहने का मतलब ये है कि आप अपना एकेडमिक चेक करिए कि आपका यहाँ पर कितना निकल करके आ रहा है, अपना कॉपी पेन लेकर के जोड़ लीजिए। और इसके बाद प्रोसेस क्या है हमने आपको बताया, यहाँ पर जितना आपको निकल रहा है उसके बाद आप देख लीजिए कि super tet में आपको कितने लाने हैं। ये super tet की ही टेबल है। अगर आप 95 नंबर लाएंगे तो आपको 38 यहाँ से नंबर मिलेगा, 60% ही जुड़ना है। 100 नंबर लाएंगे तो 40 यहाँ से मिलेगा। जैसे कोई 100 नंबर ले आया और उसकी एकेडमिक 30 है तो 40 और 30 70, वो 70 ले आया। लेकिन, लेकिन कोई बच्चा जिसकी एकेडमिक 25 ही है, ठीक है, 25 से अगर वो 100 ला रहा है तो उसका तो 65 ही बन रहा है ना। लाना कितना है आपको, ओवरऑल में 70 होना चाहिए, ये बाहर हो जाएगा बच्चा। यहाँ पे 100 इसके भी हैं, 100 उसके भी हैं, लेकिन एकेडमिक कम है।
तो अगर जिसकी भी Academic Merit कम है, हाई स्कूल इंटर में नंबर कम है, उसको यहाँ पर बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर लाइव क्लास चलती है रोज शाम को पाँच बजे और साढ़े सात बजे और नौ बजे भी वीडियो अपलोड करते हैं। super tet की तैयारी कैसे करनी है, सिलेबस क्या है, उसका डिटेल वीडियो यहाँ पर बन करके आ रहा है, क्लिक करें। कमेंट बॉक्स में हमें बताएं कि आपका गुणांक कितना बन रहा है। ठीक है, आपका गुणांक कितना बन रहा है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और तैयारी करते रहिए, क्लासेस चल रही बराबर। यहाँ पे जो वीडियो बन करके आ रहा है उसको आप क्लिक करके देखें। Thank you so much, bye bye, love you all.